नमस्कार दोस्तों, REMEDY UPDATES चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे प्याज के छिलकों के आश्चर्यजनक फायदों के बारे में, जिन्हें हम और आप लोग बेकार समझकर फेंक देते हैं। दोस्तों, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने REMEDY UPDATES चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, हर सब्जी के छिलके को फेंकना सही नहीं होता, खासकर प्याज के छिलके को। अधिकतर लोग प्याज के छिलकों को छील कर फेंक देते हैं क्योंकि उन्हें इसके स्वास्थ्य लाभ के बारे में नहीं पता होता। हालांकि यह सच है कि प्याज के छिलके को सीधे खाना भी नहीं चाहिए, लेकिन आप इसका कई अन्य तरीकों से इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, यह आपकी स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं प्याज के छिलकों का इस्तेमाल सेहत के लिए कैसा फ़ायदेमंद होता है और इसको कैसे यूज करना है। दोस्तों, नहाते समय बालों को अच्छे से धो लेने के बाद उसे प्याज के छिलके वाले पानी से कुछ देर साफ करें। इससे बाल एकदम मुलायम और चमकदार हो जाते हैं। प्याज के छिलके बॉडी के कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करने में मदद करते हैं। इसके लिए भी रात भर उन छिलकों को पानी में भिगोएं और फिर रोज़ाना उस पानी को पिएं। अगर आपको रोज़ाना प्याज, प्याज, प्याज वाले पानी का स्वाद एकदम अच्छा नहीं लग रहा है तो उसमें शहद या चीनी मिलाकर पिएं, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों दोस्तों प्याज के छिलकों में एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण होते हैं जो कि पेट में होने वाले इन्फेक्शन में आराम दिलाते हैं। इसके लिए भी प्याज के छिलकों को पानी में भिगोएं और रोज़ाना उस पानी का सेवन करें। दोस्तों, प्याज के छिलकों में एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा अधिक होती है और इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी होते हैं। इसके अलावा इसमें पाए जाने वाला क्वेरसेटिन नामक एंजाइम कैंसर कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है। आप इन प्याज के छिलकों की चाय भी बना सकते हैं और रोजाना सोने से पहले इस चाय का सेवन करें। दोस्तों, पानी में प्याज के छिलके उबालें और फिर छानें। इस पानी से गरारे करने पर गले को आराम मिलेगा और खराश जल्दी दूर हो जाएगी। दोस्तों, प्याज के छिलके में क्वेरसेटिन नाम की फ्लेविन की मात्रा भारी मात्रा में होती है जो ब्लड प्रेशर को कम करने में सहायक होती है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप प्याज के छिलकों का महत्व को समझ गए होंगे और मुझे उम्मीद है कि आइंदा आप प्याज के छिलकों को ऐसे बेकार नहीं फेंकेंगे दोस्तों। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको वीडियो? लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल REMEDY UPDATES को सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।